तो नमस्कार स्टूडेंट, आज की जो मैं वीडियो लेकर के आया हूँ ये हार्डवेयर के टॉपिक के ऊपर है कि जैसे मैंने आपको बताया था कि पहले जितने भी हमारे पास Mobile Phone आते हैं जिसमें हार्डवेयर संबंधित प्रॉब्लम आती है उसको हम लोग कैसे रिपेयर करेंगे, इसके रिपेयर करने के तरीके बारे में आप लोग सीखेंगे। तो दोस्तों मेरा नाम RAGHVENDRA और मैं E-Tech Institute Kanpur से बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपको Mobile Phone है, लैपटॉप है, इस तरीके से टेक्निकली कोर्स आपको सिखाया जाता है। यहाँ पर हम लोग जो Mobile Phone Repairing का जो कोर्स सिखाते हैं ये दो तरीके से सिखाते हैं। एक तो वो स्टूडेंट होते हैं जो दो घंटे चार घंटे क्लास करते हैं तो उनका कोर्स नब्बे दिन में पूरा होता है। और जो बच्चे ऐसे होते हैं जो यहाँ पर रह करके फुल डे ट्रेनिंग लेते हैं तो पैंतालीस दिन में उनका कोर्स कंप्लीट हो जाता है। अगर वो आठ घंटे क्लास करते हैं तो फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाता है। उनको बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग आपको दी जाती है। तो आज हम लोग जो सीखने वाले हैं, जैसे हमारे पास ये Mobile Phone का बोर्ड है, ये PCB Board है, इस PCB Board के अंदर जो प्रॉब्लम आती है उसको कैसे रिपेयर किया जाएगा, उसको रिपेयर करने का तरीका क्या है, या Motherboard को चेक कैसे किया जाएगा, ये Motherboard के अंदर क्या-क्या सारे पार्ट्स लगे होते हैं, कौन-कौन से कंपोनेंट्स लगे होते हैं PCB में, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग इसमें सीखेंगे। तो आज हम लोग प्लेट के अंदर जो भी सारे कंपोनेंट्स हैं उन सारे कंपोनेंट के अंदर जानेंगे <coughs> कि हमारे Mobile Phone के अंदर जो कंपोनेंट्स लगे होते हैं उनको कैसे चेक किया जाएगा, ये एक एक करके Step By Step हम लोग कैसे चेक करेंगे, कैसे उसको रिपेयर करेंगे, कैसे काम करते हैं, या उनको चेक करने का तरीका क्या होता है, चेक करने की टेक्निक क्या होती है, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग सीखेंगे। मतलब हमारे Mobile Phone के अंदर जितने भी सारे कंपोनेंट्स लगे हैं, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, एक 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 करके सब चीज़ों के बारे में हम लोग सीखेंगे। तो आज दोस्तों जो है मैं वीडियो लेकर के आया हूँ, ये हार्डवेयर टॉपिक के ऊपर है अपना, कि जैसे आप देखा कि मैंने सॉफ्टवेयर के बारे में पूरा सीरीज निकाला है कि सॉफ्टवेयर में बिल्कुल ए से लेकर जेड तक मैंने आपको कंप्लीट ट्रेनिंग आपको दी है, बताया हुआ है, समझाया है। और कोई भी प्रॉब्लम और भी कोई दिक्कत आती है तो आप हमसे फ़ोन करके भी पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं। लेकिन अब जो मैं आपको टॉपिक लेकर के आया हूँ वो हार्डवेयर के बारे में लेकर के आया हूँ। ये मैं उन स्टूडेंट के लेकर के आया हूँ जो स्टूडेंट डेमो लेना चाहते हैं। वो कहते हैं कि सर मैं आपके पास Mobile Phone Repairing का कोर्स सीखना चाहता हूँ। हमने कहा चलिए बहुत अच्छी बात है, आप हमारे पास कोर्स सीखना चाहते हैं <coughs> लेकिन आप कोर्स सीखने से पहले कम से कम पाँच दस वीडियो देखिए, class one, class two, class three, class four, class five, class six, ऐसा आप कई सारा वीडियो देखिए। उस वीडियो के माध्यम से मेरा देखने और आपको दिखाने का पर्पज़ ये ताकि आप देख सकें कि किस तरीके से आपको ट्रेनिंग दी जाती है, किस वे में आपको सिखाया जाता है, ये सिखाने का तरीका कैसा है, कितना आसान तरीके से सिखाया जाता है, ताकि आपको कोई भी काम करने में कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं आती और आप अच्छे से काम सीख करके Mobile Phone Repairing का बेहतर तरीके से काम करते हैं ताकि आपको कोई समस्या नहीं आती। तो दोस्तों हम लोग हार्डवेयर टॉपिक के ऊपर चलते हैं। आज जो अपना टॉपिक है हम आपको समझाने वाले हैं कि हमारे PCB के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट, कौन-कौन से पार्ट्स लगे होते हैं और उनको कैसे चेक किया जाता है। जैसे मान लिया आपके पास Mobile Phone के अंदर ये बोर्ड है, इसको हम लोग बोलते हैं PCB। क्या बोलते हैं?
PCB. PCB का पूरा नाम होता है printed circuit board, PCB. PCB का पूरा नाम क्या होता है? Printed circuit board. हमारे पास जितने भी Mobile Phone आते हैं सारे Mobile Phone के अंदर ये बोर्ड लगा होता है। Mobile Phone के अंदर जो PCB Board होता है, ये PCB Board तीन हिस्सों में डिवाइड होता है। एक तो सबसे पहला हिस्सा होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कंपोनेंट, उसके बाद दूसरा हिस्सा होता है जिसको हम लोग बोलते हैं जैक, उसके बाद तीसरा हिस्सा होता है जिसको हम लोग बोलते हैं आईसी। अगर ये सब चीज़ों को विजिबल करने की बात करेंगे तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ। ये अपने टीवी स्क्रीन पे चलते हैं और मैं जैसे मेरे पास ये Mobile Phone का जो बोर्ड है, ये PCB Board है, इस PCB Board का मैं आपको व्यू दिखाता हूँ। देखिए इस बोर्ड के अंदर जितने भी इसे छोटे-छोटे लगे होते हैं ये सब क्या कहलाते हैं, हमारे कंपोनेंट कहलाते हैं। अगर हम बात करेंगे तो जितने भी छोटे-छोटे लगे होते हैं इन सबको हम लोग क्या बोलते हैं, कंपोनेंट बोलते हैं। ये जो ब्लैक कलर के लगे होते हैं इनको सब हम लोग आईसी बोलते हैं। ये सारे आपके कंपोनेंट हैं। अब ये क्या है, नीले पीले हरे डबल कलर के ये हैं, ये हैं, ये हैं, ये सब चीज़ें क्या हैं, तो ये सब हमारे कंपोनेंट की कैटेगरी में आते हैं। तो इन सब चीज़ों को हम लोग इसमें सीखेंगे कि कंपोनेंट क्या है, आईसी क्या है। उसके बाद आपके Mobile Phone के अंदर जैसे ये प्लास्टिक का लगा हुआ है, इसको हम लोग हैंड फ्री जैक बोलते हैं। यहाँ पर हटा था चार्जिंग जैक हो गया। और ये आपका जैसे Mobile Phone में लगा है, मैं थोड़ा सा उल्टा करके दिखाता हूँ। ये आपका सिम जैक है, मेमोरी जैक है, ऑन ऑफ स्विच है। तो इस तरीके से ये बैटरी कनेक्टर है। तो ऐसे Mobile Phone के अंदर जितने भी सारी चीज़ें लगी होती हैं उनको हम लोग कैसे चेक करते हैं, ये सारा सब कुछ हम लोग इन Video के माध्यम से सीखने वाले हैं। तो PCB का पूरा नाम होता है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। ये सारे कंपोनेंट्स लगे होते हैं, जैक लगे होते हैं और आईसी लगे होते हैं। यही सारी चीज़ें मिल करके ही हमारे पूरे Mobile Phone को चलाते हैं। अगर हमारे Mobile Phone के अंदर कोई भी खराबी हो जाती है, कोई भी समस्या आती है, कोई भी दिक्कत आती है, तो जो भी हमको रिपेयरिंग करना होता है तो सब इसी में रिपेयरिंग करना होता है, इसी में हमको क्या करना होता है, ठीक करना होता है। तो आज की Video के में हम लोग इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग समझने वाले हैं कि ये सारी चीज़ें क्या हैं और इनको कैसे चेक किया जाएगा, इनको चेक करने का तरीका क्या है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि जितने भी सारे कंपोनेंट्स होते हैं इनके बारे में पूरा इंफॉर्मेशन देता हूं कि ये क्या-क्या सारी चीज़ें लगी होती हैं जिनको हम लोग चेक करेंगे।
PCB component information. मतलब PCB के अंदर जितने भी सारे कंपोनेंट लगे होते हैं उन सारे कंपोनेंट के बारे में इंफॉर्मेशन, कि वो कंपोनेंट क्या काम करते हैं, उनका नाम क्या होता है, उनका काम क्या होता है, उनकी वर्किंग क्या होती है, उनकी टेस्टिंग क्या होती है, इन सब चीज़ों के बारे में एक एक करके हम लोग Step By Step Video में समझेंगे। तो हम लोग सबसे पहली बात समझते हैं कि हमारा जो सबसे पहला कंपोनेंट्स आता है, सबसे पहला कंपोनेंट होता है जिसका नाम होता है रजिस्टर। सबसे पहला कंपोनेंट होता है जिसका नाम होता है रजिस्टर। उसके बाद दूसरा होता है capacitor, coil, diode, transistor, transformer, crystal, speaker, ringer, mic, speaker, ringer, mic, vibrator, display और टच, जैक, आईसी, बैटरी, ईटीसी। तो इस तरीके से ये टोटल मिल मिला करके सजी टोटल चौदह तरह के कंपोनेंट्स हो जाते हैं जो हमारे पूरे Mobile Phone को चलाते हैं। अगर हमारे Mobile Phone के अंदर कोई खराबी आती है, कोई समस्या आती है, तो इन्हीं में से कोई ख़राब हो जाता है, जिस कारण से हमारे Mobile Phone में काम करना बंद कर देता है। बेशक वो Mobile Phone आपके पास एम आई कंपनी का है, वीवो कंपनी का है, रियलमी है, टेक्नो है, लावा है, आईफोन है, किसी भी कंपनी का कोई भी ब्रांड क्यों ना हो, लेकिन हमारे Mobile Phone के अंदर जो पुर्जे लगे होते हैं वो यही सब टोटली पुर्जे लगे होते हैं। जैसे किसी भी अगर आदमी को डॉक्टर बनना है तो उसको इंसान के अंदर कितने पुर्जे लगे होते हैं, गुर्दा क्या है, फेफड़ा क्या है, दिल क्या है, हार्ट क्या है, सिर क्या है, पैर क्या है, कान क्या है, नाक क्या है, पेट क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में अच्छे से अनुभव होना चाहिए, क्योंकि जब तक इनके बारे में नहीं होगा तो वो काम क्या करेगा। तो उसी तरीके से हमारे Mobile Phone के अंदर जो सब चीज़ें लगी होती हैं, इन्हीं में से कोई ना कोई एक ख़राब हो जाता है, जिस कारण से हमारा Mobile Phone काम करना बंद कर देता है और हम लोग इसी के बारे में रिपेयर करना सीखते हैं। तो कोई भी Mobile Phone में रिपेयरिंग सीखने के लिए ये वीडियो सर मैं उन बच्चों के लिए देता हूँ जो बिल्कुल बेसिक हैं, जो बिल्कुल जीरो हैं और वो सीखना चाहते हैं कि Mobile Phone रिपेयरिंग का काम कैसे सीखा जाएगा या Mobile Phone रिपेयरिंग को सीखने का तरीका क्या है और सीखने का कितना आसान तरीका है। तो उन लोगों के लिए मैं वीडियो बना करके दे रहा हूँ ताकि वो सब लोग वीडियो के माध्यम से जानकारी ले सके, समझ सके और सीखने के तरीके को समझ सके क्या सीखने का तरीका है। तो ये जो वीडियो जो अपना होने वाला है, जो टॉपिक चल रहा है, ये बेसिक के बारे में, मतलब PCB कंपोनेंट का इन्फॉर्मेशन, हमारे PCB के अंदर जो छोटे मोटे कंपोनेंट्स लगे होते हैं वो क्या काम करते हैं, उनका नाम क्या होता है, उनका काम क्या होता है। अगर जब तक आपको कंपोनेंट के बारे में अच्छे से इन्फॉर्मेशन नहीं होगा या कंपोनेंट के बारे में अच्छे से जानकारी नहीं होगा तो मुझे लगता है कि आपको Mobile Phone रिपेयरिंग में प्रॉब्लम आएगी ही आएगी, क्योंकि आप Mobile Phone को तो ठीक तो कर रहे हो लेकिन इनके बारे में जानकारी होना भी बहुत ज़रूरी है। बहुत ऐसे लोग हैं जो आठ साल दस साल से Mobile Phone में काम कर रहे हैं, Mobile Phone को कुछ भी हीट मार देते हैं, चेंज कर देते हैं, निकाल के लगा देते हैं और बहुत अच्छा हाथ साफ है, लेकिन बस ये कि उनको यही नहीं पता कि रजिस्टर लगा कि कॉइल लगा है कि डायोड लगा है, क्या चीज़ लगा है। तो उन सब चीज़ों का जो डाउट्स हैं वो इस वीडियो के माध्यम से पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो ये Mobile Phone के अंदर टोटल चौदह तरह के कंपोनेंट्स होते हैं, चौदह तरह के कंपोनेंट्स होंगे तभी हम Mobile Phone को उनको ठीक कर पाएंगे या Mobile Phone को रिपेयर करने में हमको आसानी रहेगी। तो रजिस्टर है, कॉइल है, डायोड है, ट्रांजिस्टर है, ट्रांसफार्मर है, crystal, speaker, ringer, mic, vibrator, display touch, jack, IC, battery और ईटीसी। ईटीसी में जैसा तुम्हारा फिंगरप्रिंट है, स्कैनर है या सेंसर है, कैमरा है, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। तो ये मैंने आपको बताया कि PCB कंपोनेंट के अंदर इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल का आपका पता होना बहुत ज़रूरी है कि जब आपको डिटेल पता होगा तभी आप अच्छे से रिपेयरिंग कर पाएंगे। तो ये दोस्तों मैंने आपको PCB कंपोनेंट के बारे में बताया। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कुछ Tools के बारे में कि जो लोग ऐसे हैं जो वीडियो के माध्यम से, हार्डवेयर के माध्यम से बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानकारी ले रहे हैं या सीखना चाह रहे हैं, तो घर बैठे ही Mobile Phone रिपेयरिंग के बारे में सीख सकते हैं और थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। फिर अगर उनको लगे कि नहीं भाई हमको काम सीखना चाहिए तो आप आइए, बेशक आप पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग लेकर के जाइए ताकि आप अच्छे से काम कर सकें। तो हम लोग अब बताते हैं आपको क्या क्या Tools की ज़रूरत पड़ती है। जैसे हमारे पास कोई भी Mobile Phone आता है, उस Mobile Phone रिपेयरिंग करने के लिए या Mobile Phone को ठीक करने के लिए या Mobile Phone में काम करने के लिए हमको क्या-क्या Tools चाहिए, क्या-क्या औजार चाहिए, क्या-क्या रिपेयरिंग के सामान चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में वो आज मैं आपको वीडियो देने वाला हूँ और वीडियो आपको समझाने वाला हूँ। तो हम लोग समझने वाले हैं Tools के बारे में।
क्योंकि दोस्तों जब तक हमारे पास अगर Tools अच्छे नहीं होते, अगर हमारे पास औजार अच्छे नहीं होते, तो हमको मुझे लगता है कि रिपेयरिंग करने में ज़िंदगी में प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। तो कुछ ऐसे बेसिक Tools चाहिए जो आप लोग खरीद लीजिए, या आप अपने नज़दीकी दुकान है वहाँ पर जा कर के भी आप ले सकते हैं और आराम से उनके माध्यम से काम कर सकते हैं। जैसे सबसे पहली बात है, हर एक बंदे के पास मल्टीमीटर होना चाहिए। उसके बाद स्क्रू ड्राइवर का सेट होना चाहिए जिससे सारे Mobile Phone को खोल सकता है। उसके बाद आपके पास ट्वीजर होना चाहिए। ट्वीजर का मतलब होता है चिमटी। उसके बाद सोल्डरिंग आयरन होना चाहिए जिसके माध्यम से वो टांका लगाएंगे। उसके बाद सोल्डरिंग आयरन के पास आपके पास होना चाहिए फ्लक्स पेस्ट। फ्लक्स पेस्ट के बाद फिर आपके पास होना चाहिए जंपर वायर। उसके बाद रेती, जिसको हम लोग फाइलर बोलते हैं, रेती होना चाहिए जिससे स्क्रैचेस करने के लिए, साफ करने के लिए। एक हमारे पास रेड मैट होनी चाहिए जिसको हम लोग ओसीए मैट भी बोलते हैं। रेड कलर की मैट होना चाहिए जिसमें हम आराम से बैठ करके काम कर सकते हैं, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आती, कोई Motherboard में कोई दिक्कत नहीं आती, ये होना चाहिए। उसके बाद एक हमारे पास हॉटगन मशीन होनी चाहिए जिससे हम Mobile Phone के अंदर जो पुर्जे हैं, कंपोनेंट्स हैं, पार्ट्स हैं, इन सब चीज़ों को आसानी से निकाल के लगा सकते हैं। उसके बाद हमारे पास होना चाहिए एक PCB स्टैंड। PCB स्टैंड का मतलब जो जिसमें हम प्लेट को फंसाते हैं, जिससे हमारा रिपेयरिंग करते समय या काम करते समय हमारा बोर्ड हिलता नहीं है। उसके बाद आयरन स्टैंड, आयरन स्टैंड होना चाहिए जिसमें हम लोग आयरन को अपना सेट करते हैं, आयरन को रखते हैं। उसके बाद ब्रश क्लीनर, क्या होना चाहिए? ब्रश क्लीनर, कि Mobile Phone में साफ़ करने वाला ब्रश होना चाहिए जिससे आप Mobile Phone को साफ़ कर सकते हो। उसके बाद ब्रश होना चाहिए, क्लीनर होना चाहिए। फिर आपके पास होना चाहिए कटिंग वायर।
कटिंग वायर, जिससे आप वायर को कटिंग करेंगे, ये कटिंग वायर जो होता है 0.4 mm का होना चाहिए और 0.5 mm का होना चाहिए। दो तरह के कटिंग वायर होना चाहिए, 0.4 mm का, 0.5 mm का कटिंग वायर होना चाहिए। उसके बाद आपके पास होना चाहिए एक सेपरेटर, सेपरेटर, एक क्लॉथ का पैकेट जिससे कपड़ा होना चाहिए, जिससे आप उसको क्या करेंगे, साफ़ करेंगे और मतलब डिस्प्ले स्क्रीन को साफ़ करेंगे, डिस्प्ले को चेंज करने के समय, कटिंग करते समय उसको क्लीन करेंगे। और आपके पास होना चाहिए ग्लू रिमूवर। उसके बाद आपका होना चाहिए ग्लू पेस्ट और एक आपके पास होना चाहिए सर्जिकल ब्लेड। तो दोस्तों आपको काम करने के लिए थोड़ा सा इतना सामान आपको लेना पड़ेगा। जब इतना सारा सामान होगा तो आपको हार्डवेयर काम करने में आपको बड़ा आसानी रहेगी और आपके लिए बड़ा सहूलियत रहेगी कि जिसके माध्यम से आप अपना घर बैठे ही अपना अपना Mobile Phone Repairing का काम स्टार्ट कर सकते हैं और Mobile Phone Repairing के काम को कर सकते हैं। और Video के माध्यम से मैं आपको इन सब चीज़ों को यूज करने का मैं आपको तरीका सिखाऊंगा, इन सब चीज़ों के बारे में एक एक करके आपको बताऊंगा, एक एक चीज़ों के बारे में आपको समझाऊंगा, ताकि अगर आप मंगाना चाहते हैं तो आप मंगा भी सकते हैं हमसे या बाहर से भी खरीद सकते हैं। कितनी कीमत का आता है, कितने रुपए का आता है, उस सब चीज़ों के बारे में भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, ताकि आप लोग जब कहीं मार्केट से परचेस करेंगे तो कोई आपको दुविधा, कोई परेशानी ना आए। अब सबसे पहली बात का ये सब सारी चीज़ें होंगी तभी हम लोग उन सब चीज़ों के बारे में सीख सकते हैं और आगे की क्लास को हम लोग कंटिन्यू रखेंगे कि बताएंगे कि एक एक चीज़ों को कैसे रिपेयर करेंगे, कैसे चेक करेंगे, फॉल्ट कैसे डायग्नोस करेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग आगे सीखेंगे। अब चलिए इनके प्राइस के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं, क्योंकि जितने भी सारे नए लोग होते हैं तो उनको पैसों से बड़ा परेशानी होती है कि यार ये सामान तो सर जी तुमने बता दिया, लेकिन कितने रुपए का है ये तुमने नहीं बताया। तो ये नहीं बताया तो भाई इससे परेशानी आती है। आप कहीं जाओगे तो कोई सौ की चीज़ को दो सौ दे देगा, कोई दो सौ की चीज़ को ढाई सौ दे देगा, तो बड़ा परेशानी आती है। तो मैं आपको उसको भी आपको मोटा मोटा आइडिया बता देता हूँ, ताकि जब आप चीज़ मांगेंगे तो वो चीज़ आपको मिलेगी और अच्छे से काम करेंगे। तो सबसे पहले जो मल्टीमीटर आता है, ये मल्टीमीटर समथिंग सर जी एक सौ पचास रुपये का आता है। स्क्रू ड्राइवर का सेट अगर लेने जाएंगे तो अच्छा स्क्रू ड्राइवर का सेट एक सौ पचास रुपये का मिल जाता है। चिमटी लेने जाएंगे तो चिमटी आपको अच्छी चिमटी की बात करेंगे तो पचास रुपये की चिमटी आपको मिल जाती है। सोल्डिंग आयरन की बात करेंगे तो सोल्डिंग आयरन सर जी एक सौ बीस रुपये का आता है। फ्लक्स पेस्ट की बात करेंगे तो फ्लक्स पेस्ट पंद्रह रुपये का आता है। जंपर वायर दस रुपये का आता है।
और आपका रेती जो होता है ये बीस रुपए की आती है। रेड मैट जो होता है एक सौ पचास रुपये का आता है। हॉटगन मशीन जो होती है सर जी ये चौबीस सौ रुपये की आती है। PCB स्टैंड जो आता है ये साठ रुपये का आता है। आयरन स्टैंड जो आता है ये सत्तर रुपये का आता है। ब्रश की बात करेंगे तो ब्रश आप दस दस रुपए के ब्रश आपको मिल जाते हैं। और कटिंग वायर की बात करेंगे तो कटिंग वायर अगर 0.5 दोनों कटिंग वायर लेंगे तो आपको अस्सी रुपये में दोनों कटिंग वायर मिल जाते हैं। सेपरेटर जो आपको मिल जाता है समथिंग छब्बीस सौ रुपये का मिल जाता है। क्लॉथ का पैकेट जो आता है आपको पंद्रह रुपये का आता है। ग्लू रिमूवर की बात करेंगे तो ये आपको पचास रुपये का आता है। ग्लू पेस्ट की बात करेंगे तो ये भी आपको साठ रुपये का आता है। सर्जिकल ब्लेड की बात करेंगे तो ये आपको बीस रुपये का पूरा स्टैंड सहित आपको मिल जाता है। अगर इन सब चीज़ों को अगर आप कैलकुलेटर से काउंट करेंगे या कैलकुलेटर से ऐड करेंगे तो देखिए मैं आपको इनको ऐड करके बताता हूँ कितना रुपया होने वाला है, ये भी मैं आपको समझाता हूँ। जैसे आप मल्टीमीटर की बात करते हैं तो ये सब आपको दिखाई दे रहा होगा, ये मल्टीमीटर अपना कितने का आ जाएगा, एक सौ पचास रुपये का आ जाएगा, प्लस एक सौ पचास रुपये का ये हो गया, पचास रुपये का तुम्हारा चिमटी हो गया, एक सौ बीस रुपये का सोल्डिंग आयरन हो गया, पंद्रह रुपये का पेस्ट हो गया, दस रुपये का जंपर वायर हो गया, बीस रुपये की रेती हो गई, एक सौ पचास रुपये का रेड मैट हो गया, चौबीस सौ रुपये की हॉटगन हो गई और साठ रुपये का PCB स्टैंड हो गया, सत्तर रुपये का आयरन स्टैंड हो गया, दस रुपये का ब्रुश हो गया, अस्सी रुपये का कटिंग वायर हो गया, छब्बीस सौ रुपये का आपका सेपरेटर हो गया, पंद्रह रुपये के पंद्रह रुपये के आपके क्लॉथ हो गए और पचास रुपये का ग्लू रिमूवर हो गया, साठ रुपये का ग्लू पेस्ट हो गया और बीस रुपये का सर्जिकल बेट हो गया। अगर टोटल देखेंगे तो समथिंग छः हज़ार तीस रुपये का सामान आ रहा है। तो सर जी इस सामान में अगर थोड़ा सा उन्नीस बीस लेते हैं तो मुझे आपको, मैं आपको बताऊं, ये आपको छः हज़ार से लेकर के साढ़े छः हज़ार तक के अप्रॉक्स में सारा सामान आ जाता है और हार्डवेयर का काम आप आसानी से धड़ाके के साथ में हार्डवेयर का काम करना स्टार्ट कर देते हैं। कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत नहीं आती, अच्छे से काम आपका चालू हो जाता है, कोई समस्या कोई दिक्कत नहीं आती। तो जो ऐसे जीरो लेवल के स्टूडेंट हैं वो सब चीज़ों को ले सकते हैं और इन सब चीज़ों को लेने के बाद अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। अगर उनके पास छः हज़ार रुपये नहीं है तो दो तीन हज़ार रुपये का बजट है तो एक सेपरेटर मशीन होती है, सेपरेटर मशीन को अगर कम कर देंगे तो भी वो आधे मतलब छः हज़ार का काम तीन हज़ार में ही हो जाएगा और आपका काम चालू हो जाएगा। काम करना स्टार्ट कर देंगे, प्रैक्टिकल करना भी स्टार्ट कर देंगे और काम भी चालू कर देंगे। तो ये दोस्तों मैंने आपको सामान के बारे में बताया कि ये सारा सामान हमारे पास होना चाहिए। जब ये सारा सामान होगा तभी हम लोग आगे प्रैक्टिस कर पाएंगे, क्योंकि सीखने का मतलब होता है कि सर मैं नहीं चाहता कि हमारा कोई स्टूडेंट हवाबाजी में सीख ले। हवाबाजी में कुछ नहीं होता। हवाबाजी का मतलब होता है कि अरे भैया सीख तो बहुत कुछ लिया लेकिन कर कुछ नहीं पाए। अगर आपके पास सामान होगा तो आप सीखेंगे भी और करेंगे भी तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा और आपको अच्छा भी लगेगा, क्योंकि थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल हम दोनों मोड को लेकर के चलते हैं, तभी हमको हार्डवेयर अच्छे समझ में आता है और हम अपने बच्चों को अच्छे से सिखा सकते हैं और सिखा पाते हैं। हमारे अपने बच्चों को बेहतर और अच्छा सिखाने का यही कारण है कि हम उनको जिस चीज़ के बारे में पढ़ाते हैं उस चीज़ के बारे में समझाते हैं, उनका प्रैक्टिकल उनको सौ परसेंट कराते हैं, क्योंकि जब तक प्रैक्टिकल नहीं करेंगे तो उसका मतलब ही नहीं बनता, उसका लॉजिक ही नहीं बनता, सिर पैर ही नहीं होता। तो ये दोस्तों मैंने आपको बताया हुआ है कि क्या-क्या सामान की हमको ज़रूरत पड़ती है, ये सारी चीज़ें हैं, ये हमको चाहिए चाहिए और ये सब चीज़ों के बारे में हम लोग बेसिक क्लास में हम लोग पढ़ेंगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बताया कि हार्डवेयर रिपेयरिंग करने के लिए क्या-क्या Tools की ज़रूरत पड़ती है, क्या-क्या औजार चाहिए, कितने रुपए का पड़ता है जा करके, और क्या-क्या कंपोनेंट की ज़रूरत पड़ती है जिनको हम लोग सीख करके आगे काम करने वाले हैं। तो ये दोस्तों मैंने आज की वीडियो में आपको समझाया हुआ है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो में क्या सारी चीज़ें समझ में आई, और कोई भी प्रॉब्लम कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमारे नीचे दिए हुए स्क्रीन पर नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और वीडियो के माध्यम से कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप समझ सकते हैं। और अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की इस तरीके से कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। ये ट्रेनिंग सेंटर कानपुर उत्तर प्रदेश सागर मार्केट में पड़ता है। ये सागर मार्केट जो कानपुर रेलवे स्टेशन है, जो नियर रेलवे स्टेशन है, वहाँ से 200-300 मीटर की दूरी पर नियर अबाउट है। आराम से आप आकर के सीख सकते हैं और आप वीडियो के माध्यम से चैनल पे जा कर के देख सकते हैं। ये सर 2012 का चैनल है, 2012 से इससे पहले से भी मैं ट्रेनिंग करा रहा हूँ। आज ए से लेकर जेड तक बच्चा जो हमारा मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीख करके जाता है। कहने को तो सर जी मैं आपको कहता हूँ कि बहुत लोग दुनिया जान में कहने के लिए तो कोई बात नहीं होती कि कहते हैं ये है वो है दुनिया भर की, लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि 2012 का चैनल है और ए से लेकर जेड तक मैं हर एक बच्चों के लिए इस वीडियो के माध्यम से उनको अपडेट देता हूँ और वो ए से लेकर जेड तक सब बच्चे हमारे पास सीख करके जाते हैं। जितने भी बच्चे ट्रेनिंग के लिए आते हैं तो उनको थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल दोनों माध्यम से मैं ट्रेनिंग देता हूँ। Hardware software MMC IC level OCA repairing पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग लेकर के जाते हैं। तो बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग होती है। तो आज की वीडियो में सर जी मैं आपको हार्डवेयर के बारे में आपको सिखाने की मैंने कोशिश करी है और मैंने PCB के अंदर कितने सारे कंपोनेंट्स लगे हैं उनके बारे में बताया है और कंपोनेंट को यूज करने के लिए क्या-क्या हमको Tools चाहिए, क्या-क्या स्टडी मटेरियल चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में मैंने आपको बताया है। जैसे आप किसी भी स्कूल में पढ़ने के लिए जाते हैं तो स्कूल में हिंदी पढ़ाई जाएगी, मैथ पढ़ाई जाएगी, गणित पढ़ाया जाएगा, भूगोल पढ़ाया जाएगा, सब कुछ बताया जाता है। लेकिन उन सब कुछ को बताने के साथ साथ एक बच्चे को एक पेपर भी दिया जाता है कि भाई ये तुमको बुक लेके आना है, कॉपी पेन, ये बुक्स हैं, ये बैग हैं, ये पेंसिल, रबड़, गेटिस, ये सब कुछ बताया जाता है, नहीं बताया जाता है। क्यों इसलिए बताया जाता है? क्योंकि ऐसा नहीं है कि बच्चा गया और टीचर के सामने बैठ गया और टीचर भी सामने खड़ा हो गया, दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, लेकिन दोनों बेकार। क्यों? क्योंकि दोनों सफल तभी हो सकती हैं जब उनके बीच में किताबें होंगी।
जब उनके बीच में कॉपी होंगी, उनके बीच में पेन, पेंसिल, रबड़, ये सब चीज़ें होंगी, तभी तो सीख पाएंगे ना। तो इसका मतलब, मेरा कहने का सही मतलब ये है कि हम आपको सिखा रहे हैं, आप सीख रहे हैं। हम दोनों लोग ज़िंदगी में तभी सफल हो सकते हैं जब आपके पास औजार हो और मेरी आपके साथ ट्रेनिंग हो। अगर हमारी ट्रेनिंग और आपके औजार दोनों अगर मिल गए तो समझ लीजिए ट्रेनिंग पक्की, आप काम सीख गए, आप बन गए Mobile Phone के मास्टर। तो इन सब चीज़ों के बारे में Video के माध्यम से मैं आपको दे रहा हूं, आप समझे। और कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत आती है तो हमारे नीचे दिए हुए नंबर पर संपर्क करें। Video आपको कैसी लगी, चैनल पे बने रहें, Video को शेयर जरूर करें ताकि हम आपको इतना मेहनत करके अगर आपको Video देते हैं तो आप भी हमारी Video को शेयर करें और सब्सक्राइब करो और एक अच्छा सा पॉजिटिव मैसेज करें ताकि हमारे पास हमको भी अच्छा लगे और आपको भी हम खुशी से बहुत अच्छी अच्छी जानकारी दे सकें और अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन को दे सकें। Video में बने रहने के लिए thank you दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आज हार्डवेयर के बारे में आपको Video आपको बताया है, तो Video को शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों मैंने आज जो हार्डवेयर के टॉपिक के बारे में जो कंपोनेंट क्या है उनके बारे में आपको समझाया है और कंपोनेंट को जो रिपेयरिंग करने के लिए क्या-क्या Tools हैं, क्या-क्या औजार हैं, सब चीज़ों को क्या ज़रूरत पड़ती है, तो मैंने आपको उसके बारे में भी आपको समझाया है। तो आज मैं दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे पास जितने भी सारे स्टूडेंट हैं वो सब लोग थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकली माध्यम से सीख रहे हैं। मैं आपको इस Video के माध्यम से अपना लैब भी दिखाना चाहता हूं कि लैब में क्या-क्या सारी चीज़ें हैं, क्या-क्या सारे Tools हैं, क्या-क्या सारे संसाधन हैं जो आपको सीखने के लिए मिलते हैं। और जो सारे बच्चे होते हैं वो लोग भी बैठ करके एक एक बच्चा अपना बैठ करके माइक्रोस्कोप में है, हॉटगन मशीन से है, या सॉफ्टवेयर डोंगल है, या टूल है, उन सब चीज़ों को लेकर के Step By Step क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। तो Video को आप लोग देखते रहें, Video को शेयर भी करें, सब्सक्राइब भी करें और कोई भी प्रॉब्लम आती है सीखने से लेकर के, ट्रेनिंग से लेकर के कोई प्रॉब्लम आती है तो आप उन सब चीज़ों के बारे में समझ सकते हैं। आज मैं आपको और एक Video के माध्यम से कहना चाहता हूं कि एक हमारे पास स्टूडेंट है जो धर्मेंद्र जी हैं, वो गोंडा बस्ती से रहने वाले, कहाँ से रहने वाले सर? इलाहाबाद से रहने वाले, मऊ, मऊ के रहने वाले हैं। तो आज उन्होंने अपने ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन किया हुआ है और वो लोग भी Mobile Phone Repairing का कंप्लीट कोर्स सीख रहे हैं। मैं Video के माध्यम से आपको दिखाऊंगा कि ये धर्मेंद्र जी हैं, ये आप लोग अपना सीख रहे हैं। तो इस तरीके से एक एक करके सारे नए स्टूडेंट हमारे पास ज्वाइन करते हैं और हम उन स्टूडेंट के बारे में आपको बताते भी हैं, आपको समझाते भी हैं। और अगर आप भी Mobile Phone Repairing के कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। अभी हमारे पास बिल्कुल नया लेटेस्ट बैच चालू हुआ है, तो जो लोग अगर आना चाहते हैं तो आ सकते हैं और अपने क्लास को स्टार्ट कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये 5 तारीख से लेकर के 10 तारीख के बीच में एक नया बैच चालू हो रहा है जिसमें जो नए स्टूडेंट है वो अपने ज्वाइन कर सकते हैं। तो Video में बने रहें और Video को देखते रहें, समझते रहें। चैनल के माध्यम से जो भी आपको फ्री में जानकारी मिल रही है, इन्फॉर्मेशन मिल रही है, तो उन Video के माध्यम से सीखते रहें। Video में बने रहने के लिए thank you दोस्तों।
Yeah.